कॉंग्रस सध्यक्ष राहूल गांधी द्वारा आतंकी मसूत अजहर को जी कहकर बुलाने पर राजनिती गल्यारों में हल्चल तेच हो गई है केंद्री मंत्रियों और बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने राहूल गांधी पर निशाना साधा है रविशंकर प्रसाद ने कहा कि राहूल गांधी ने कल आदर्श सुचक शब्द बोले हैं इसके लिए उन्होंने माफी भी नहीं मांगी है उन्होंने कहा कि राहूल गांधी ऐसे वक्त में आतंकी मसूत अजहर को जी कहकर संबोधित कर रहे हैं जब भारत संब्त राष्ट में उसे वैश्विक आतंकी घोशित करने की मांग कर रहा है